हेलो फ्रेंड, नमस्ते, नमस्कार। ये ब्लाउज है हमने, ये थर्टी एट नंबर की ब्लाउज बनाना है। ये बहुत कम कपड़ा है, ये है थर्टी वन इंची आई है साड़ी के साथ। इसको हमने कम्प्लीटली करना पड़ेंगे थोड़े कपड़ा में। हमने इसको सारे तरफ़ माप करके लेने हैं पहले, कैसे तरफ़ से सही लगेंगे। हमने एक साइड बॉर्डर का हमने बैक साइड में रखना है और एक साइड बॉर्डर का हमने बाजू में रखना है, इसलिए इसको हमने दोनों तरफ़ माप करके देख ली। अभी हमने इसको रखने हैं। उसके लंबाई है ब्लाउज की है फोर्टीन इंच। ये बैक साइड की हमने पहले माप करके ले ली बॉर्डर, क्योंकि इसको फाइनली लेने हमने बैक साइड की बॉर्डर को खटना नहीं। ये फ्रंट साइड की है, फ्रंट साइड की बॉर्डर हमने खटना है। और ये है तीरा की माप है सिक्स और उसकी साथी है थर्टी एट नंबर हमने बताया। और ये मोटा की हमने शेप लेनी है गोलाई में। और ये कमर की माप लेनी है ब्लाउज़ की, और दो इंच मार्जिन रखनी है हमने ये बराबर। फिर ये हमने शेप देनी है। इसके बाद ये बॉर्डर हमने निकाल के लेनी है स्लिप के लिए। ये हमने जोड़ना है स्लिप में। और अभी हमने इसको कटिंग करके लेनी है फ्रंट साइड की। ये, ये मोटा की गोलाई में और तीरा कटिंग करना है। उसको बिल्कुल हमने कटिंग करना पड़ता है। अभी हमने फ्रंट साइड की निकाल दिया, अभी बैक साइड की निकालनी है हमने। ये बैक साइड की पट्टी है, इसको हमने बराबर रखना है। इसकी कॉपी करनी है हमने अभी। अभी फ्रंट साइड की हमने माइनस रखते एक इंची, ये बैक साइड की एक इंची प्लस रखनी है। ये ये बैक साइड की हमने बस इसको बराबर हमने कटिंग करके ले ली। अभी हमने बैक साइड की हमने नेक कटिंग करनी है। ये है टू इंची है तीरा में हमने, और नीचे हमने गला की कटिंग हमने नाइन इंची कटिंग करना है। ये तो मर्जी से रख सकता है, नाइन इंची, टेन इंची, सिक्स इंची, ये मर्जी है, जितना डीप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। इसको अच्छी तरह राउंड शेप देना पड़ता है हमने, देखने में खूबसूरत लगे। ये हमने बिल्कुल बढ़िया कटिंग करके लेनी है। ये हमने पट्टी बचाना है, कपड़ा बहुत कम है। गला की जो कटिंग है ये हमने यूज़ करनी है फ्रंट साइड में। ये बैक साइड की तैयारी होगी हमारी। अभी फ्रंट साइड की अभी नेक कटिंग करनी है हमने बराबर करके। अभी हमने इसको भी तीरा में रखनी है हमने टू इंच, हमेशा तीरा में टू इंच ही रखनी है।
और हमने उसकी डीप रखने हैं सिक्स इंची है, फ्रंट साइड की नेक है ये। और थ्री इंची रखना है हमने चौड़ाई में, उसको डब्बी बना के लेनी है हमने, उसको गोलाई की शेप देनी है, एक इंच यह आधा इंची लेके और नीचे भी आधा इंची आना पड़ेंगे। फिर इसको गोलाई शेप आ जाएँगे ये फ्रंट साइड की। इसको शेप अच्छी तरह देना पड़ता है, आप लोग देख सकते हैं इसको राउंड में आ गए ये। अभी फ्रंट साइड की ये कटिंग करना पड़ते है हमने हुक रखने के लिए, राइट लेफ़्ट रखना है ये, वही हो गया फ्रंट साइड की। अभी हमने जो ये थोड़ा सा कपड़ा बचा है इसको हमने हुक के लिए एक इंची राइट साइड में रखना पड़ेंगे काट के हुक रखने के लिए। और ये बाजू है हमारी, बाजू हमने जितना बचा ये फोर इंची बनना है बाजू। अभी हमने चार फोल्ड कर दिया इसको, चार फोल्ड करके ये हमने ज़ीरो से लेके तीन इंच तक माइनस करनी है, तीन इंची यह ज़ीरो है और ये फोर इंची बाजू बननी है उसकी। ये तीन इंच से लेके ज़ीरो तक जानी है हमने। ये माइनस कटिंग करना पड़ता है इसको मोटा के लिए। और ये बराबर कटिंग करके लेने ये थरपाई के लिए। ये हो गया बाजू हमारी तैयार। और ये है ज़ीरो से लेके एक इंच से कटिंग करना है और ज़ीरो में वापस वापस जाना है हमने फ्रंट साइड की। ये ये कम्प्लीटली हो गया हमारी बाजू। अभी आना हमने फ्रंट साइड का ये। अभी ये पट्टी रखनी है हमने। अभी ये बाजू है, बाजू में बॉर्डर रखनी है हमने। ये बाजू में बॉर्डर रखनी है, उसको सिलाई कर देनी हमने। ये भी फाइनली हो गई हमारी। और ये राइट लेफ़्ट की फ्रंट साइड की है पट्टी लगाना, जहाँ हुक भी लगानी है और आई भी लगानी है आई। अभी हमने जो ये पट्टी है बैक साइड की जो नेक कटिंग किया था ये बचा था हमारी, वही खमसा लाना पड़ेंगे क्योंकि कपड़ा है ही नहीं। अभी हमने लेफ़्ट साइड में डेढ़ इंची कटिंग करना पड़ता है, राइट साइड में हमने एक इंची कटिंग करना पड़ता है पट्टी। ये डेढ़ इंची हमने रखना है, ये बहुत ज़रूरी है। ये लेफ़्ट साइड में रखना है हुक के लिए, ये रखना है हमने राइट साइड में। ये एक इंची है, एक इंची होते हैं, यहाँ हुक रखना है। इसको बराबर कटिंग करके लेना पड़ते है हमने। ये रखना है अभी। ये राइट साइड की एक इंची वाला है, ये लेफ़्ट साइड की डेढ़ इंची वाला है। यह आई और हुक लगनी है, फिर ये कंप्लीट होना हमारी ब्लाउज है।